Hello friends, welcome to my channel. चलिए आज हम Bisi Bele kodo बनाते हैं। Bisi Bele bath होता है जो कर्नाटक की मेन डिश है और ये स्पाइसी होता है। तो चलिए हम इसे कोदो से बनाएँगे। हमने लिया है एक कप कोदो ओवरनाइट सोक करके। दो घंटे पहले हमने तुअर की दाल हाफ कप सोक करके रखी हुई थी और साथ में कुछ सब्जियाँ ली है जिसमें फ्रेंच बीन्स और कैरेट जो है वो मस्ट होती है। साथ में हमने थोड़े से फ्रोजन पीस लिए हैं, अनियन और टोमेटो लिए हैं। आप चाहें तो एक इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं। अब मैंने एक मिट्टी की हांडी ले ली है। मिलेट्स कुक करने के लिए मिट्टी की हांडी या मिट्टी के बर्तन सबसे बेस्ट होते हैं। और इसमें मैंने भीगा हुआ तूर दाल और भीगा हुआ कोदो दोनों भी डाल दिया है और साथ में मैं सारी सब्जियाँ जो मैंने कट करके रखी हुई हैं वो भी सब इसी में डाल दूँगी। मिलेट बनाते समय आपको हमेशा याद रखना है कि आपको उसे सात से आठ घंटे या फिर ओवरनाइट सोक करके ही यूज करना है। और अब हमने हांडी में जब सब कुछ डाल दिया है उसके बाद मैंने पाँच से छह ग्लास, लगभग आपने जितना दाल और कोदो लिया है उससे एट टाइम्स आपको पानी इसमें ऐड करना है। और साथ में एक टेबल स्पून भर करके मैं इसमें नमक डाल दूँगी और फिर इसे बॉईल आने के बाद आराम से कुक होने के लिए छोड़ दूँगी। और बॉईल होने के समय इसमें कुछ फ्रॉथ ऊपर आ जाता है, उसे हमें स्पून से निकाल देना है क्योंकि वो जो दाल की जो भी इम्प्योरिटीज होती है वो ऊपर आती है, उसे हमें साइड कर देना है। और चलिए जब तक कि हमारा कोदो और दाल अच्छे से कुक हो रहा है उस समय तक हम इसके लिए एक मसाला तैयार करते हैं। मसालों की लिस्ट मैंने आपको इसमें दे दी है। ये मसाले इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इन मसालों को आप पहले ही एक साइड में निकाल कर रख लीजिए। और एक बड़ा लेमन साइज हमने इमली ली हुई है जिसे हमने भिगो करके साइड में रख दिया है। अब मैं एक पैन लेकर के उसमें सबसे पहले तिल्ली ऐड कर रही हूँ और जब हमारी तिल अच्छी तरीके से रोस्ट हो जाएगी तो उसे मैं साइड में निकाल कर रख लूंगी। अब हम एक एक करके सारे मसालों को कढ़ाई में ऐड करते चले जाएँगे और इन्हें अच्छे से लो फ्लेम पर हम सेक लेंगे। और जब ये मसाले अच्छे तरीके से सिक जाएँ तो इसे हम साइड में निकाल करके रख लेंगे। जब एक बार आप ये बनाकर खाएँगे तो आप समझेंगे कि ये कितना टेस्टी होता है और इसे आप बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। इसमें मैंने गार्लिक भी ऐड किया है। कई लोग इसमें गार्लिक नहीं खाना पसंद करते हैं, वो स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए इधर मेरी दाल, कोदो और सब्जियाँ आराम आराम से लो फ्लेम पर कुक हो रही हैं। तब तक कि मेरा मसाला ठंडा हो चुका है, मैं इसे ग्राइंड कर लूंगी। अगर आपका मसाला थोड़ा ज़्यादा भी बन गया है तो कोई बात नहीं, आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर करके फ्रिज में रख लीजिए तो ये काफ़ी लंबे समय तक के ख़राब नहीं होता है। और चलिए अब इधर हमने एक कढ़ाई ली है जिसमें एक टेबल स्पून मैं घी डाल रही हूँ और साथ में मैंने एक कटोरी इसमें पीनट ऐड किया है। अच्छे से लो फ्लेम पर पीनट को सेक के हम बाहर निकाल लेंगे। और अब इसी घी में हम लगभग half teaspoon mustard seed add करेंगे उसके साथ ही हम इसमें उड़द दाल एक टेबल स्पून ऐड कर रहे हैं। एक टीस्पून हम इसमें हींग ऐड कर रहे हैं। कुछ करी लीव्स है, थोड़ी सी साबुत लाल मिर्च हम ऐड कर रहे हैं और इसके बाद हम इसमें हाफ टी स्पून लगभग हल्दी ऐड करेंगे। और फिर जो हमने मसाला पी ग्राइंड करके रखा हुआ है वो हम लगभग चार टेबल स्पून इसमें ऐड कर रहे हैं। हमने जो इमली का पल्प निकाला हुआ है वो भी इसमें ऐड कर देंगे और हम इसमें एक टेबल स्पून गुड़ ऐड कर रहे हैं। ये जितनी क्वांटिटी हमने बनाई है वो लगभग पाँच से छह लोगों के लिए बहुत सफिशिएंट है। और ये सारा मसाला हमारा अच्छे से बन चुका है, तैयार हो चुका है। इसे हम अब अपने जो कोदो और दाल जो कि अच्छे तरीके से कुक हो गया है अब इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी मैं उसी कढ़ाई में डाल करके उसे भी इसमें ऐड कर रही हूँ। अब हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और उसके बाद में पाँच सात मिनट और इसको लो फ्लेम पर कुक होने देंगे। और उसके बाद में हमने जो मूंगफली सेक कर रखी हुई है वो मूंगफली इसमें ऐड कर देंगे, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। और यदि आप और भी तीखा खाना चाहते हैं तो आप जिस समय तड़का बना रहे हैं उसी समय एक टेबल स्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए। और बस इसके बाद में हमारा ये जो बिसी बेले कोदो है बन करके बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। और जब आप इसे सर्व करें तो इसे ट्रेडिशनली बूंदी के साथ खाया जाता है, क्रिस्पी ताज़ी ताज़ी बूंदियों के साथ में। आप चाहें तो पापड़ के साथ भी खा सकते हैं। घी डालना मत भूलिए, घी इसमें मेन होता है, तो घी डालिए और बूंदी के साथ या पापड़ के साथ आप इसे सर्व कीजिए। और यदि फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.